नमस्कार दोस्तों वेल्कम नॉलेज एपीसी मैं हूं निकेल और हम लोग आज की इस वीडियो में डिसकस करने जा रहे हैं क्लास 10 साइंस का चैप्टर नमबर 3 मेटल्स और नॉन मेटल्स का इनपॉर्टेंट क्या है तो चली सुरू करते इस वीडियो को तो सबसे पहला कोशन देखते हैं इसमें क्या है तो विच वन आफ दा फॉल्वर का बीटेंट इन्टु थीन सीट तो थीन सीट पे इन सीट किस मेटल को बीट करके बनाया जा सकता है आपके एक्जामपोल है विच अब दा सेमिसेट मेलेडिटी का कुमेल लिटी के समयं क्रेक होता है मैटल्स का गुर्ण होता है All metals are ductiles, All non metals are ductiles, Generally metals are ductile, Some non metals are ductiles तो ductility का property मतलब कि क्या होदा, ductility का मतलब होता है कि thin wire में drawn कर सकते हैं अगर आप किसी element को आप thin के thin wire बना सकते हैं तो उसको ductility की property बोला जाता है ductility बोली जाती है, ओके, तो इसमें हमें समझना है कि क्या इसमें कौन सा option होगा तो ductility तो generally सभी metals में हो जाता है, लेकिन कुछ metals होते हैं जैसे कि zinc और mercury इसमें ductility नहीं पा जाती, ये brittle होते हैं और mercury तो खाया room temperature पर liquid होता है, तो यहां पर जो पहला statement है, All metals are ductile, ये wrong हो जागा क्योंकि exception आ गया, यहां पर zinc और mercury ठीक है, तो ये दोनों आपका ductile नहीं होते हैं, तो all non metals are ductile, ये भी wrong हो जागा, generally metals are ductile, ये वाला सही हो जागा है, आपका example, generally metals are ductile, तो ये वाला सही exam, इसका answer हो जागा, third question की तरफ बढ़ते हैं, which one of the following is, is not a metal, कौन सा इसमें metal नहीं है, ठीक है, तो example देखते हैं, क्या क्या दिया वाए option है, a option है, copper दूसरा है, sulfur तीसरा है, aluminum और चौर्था option है, iron, ठीक है, तो कौन-कौन सा इसमें metal नहीं है, तो copper एक metal है, aluminum भी एक metal है, iron भी एक metal, जब कि sulfur एक non metal है, यहाँ पर सही answer इसका sulfur है, not a metal पूछ रहा है, ठीक है, metal नहीं है, तो यहाँ पर sulfur नहीं है, यह non-metal है, फोर्थ number question देखते है, material which can be drawn into wires are called ductile, ठीक है, वैसे metals को, जिसको materials को, हम wire draw कर देते हैं, उसको हम लोग ductile metal करते हैं, which of the following is not a ductile material, कौन सा इसमें ductile material नहीं है, ठीक हो रहा है copper, ठीसरा है sulfur, और चौथा है aluminium, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग जानते हैं, कि ductility का जो property है, generally metals में पाया, non-metal तो ductile होते हैं, वो तो brittle होते हैं, तो यहाँ पर हमने सीधे ढूनना कि कौन सा non-metal दिया हो, silver एक metal है, copper भी एक metal है, aluminium metal, जबकि non-metal sulfur है, तो correct answer इसका sulfur हो जाएगा sulfur ductile नहीं होता है, metal है generally hard, ठीक है, metal generally hard होता है, which of the following metal is an exception and can be cut with a knife, metal तो generally hard होती है, उसके property में है, लेकिन तो ऐसा कौन सा metal है, जो के exception में आता है, उसको एक knife से हम काट सकते हैं, तो आपके options यहाँ पर है, iron, sodium, gold या फिर magnesium, तो किसको हम लोग एक चाकू के मज़र से सकते हैं, तो देखे, 3 exception यहाँ पर आ जाते हैं, lithium, sodium, potassium, इन 3 metal को हम लोग चाकू के मज़र से गाचते, generally metal यहाँ नहीं काचते हैं, लेकिन इन 3 metal को आप चाकू के मज़र से काचते, यह 3 exception होता है, तो यहाँ पर exception को सा दियाए, sodium अगर इसके बोटास bench, donc これ आखिए उसका, sodium B तरह बढ़ते हैं यहां पर देखिए सारे मेटस दिये वह इसमें नॉन मिटल का नाम नहीं है इसमें बोला कि सबसे जादे इसमें कि सबसे जादे कर सकते हैं तो सबसे जादे होता है यह इतना जाले डक्टाल होता है कि अगर एक ग्राम गोल्ड को अगर आप हीज के तार बनाया जाए तो वह दो किलो मेटर तक वाइड ड्रॉन इससे किया जाता एक ग्राम गोल्ड से अगले कोशन पर तरब बढ़ते हैं विच वान अफ दा फॉल्वाइंग रियक्ट विद कोल्ड वाटर विवरस्वी बहुत तेजी से रियक्ट कर जाता है कोल्ड वाटर के साथ ठीक है तो यहां पर आपके ऑप्शन दिये वह हैं कार्बन है सोडियम है मैगनेशियम है या अगला अगला कोशन तब देखते हैं दम अगला which produce hydrogen gas on reaction with dilute hydrochloric acid as well as sodium hydroxide solution वैसा metal oxide वो कौन सा metal oxide है जो कि hydrogen gas produce करेगा ठीक है वैसा metal oxide जो कि hydrogen gas produce करेगा कब जब hydrochloric acid hydrochloric acid के साथ भी rate कर ले चाहे sodium hydroxide question के साथ धी डेक्ट कर ले तो यहाँ पे होता है इस तरह होता है आडातσι और जो odium Austral तो यहां पर कॉपर आरांशन औरा डी लेक्ती है यह औरा सी ईससी और causal principal अक्साइट होयागा यह फोक्तलिक अखता है यह अगसा और यह sourc cosmos oxide जो है यह acid के साथ react करेगा तो aluminium chloride बनाएगा ठीक है Al2O3 aluminium oxide हो गया और यह HCl के साथ react करेगा तो aluminium AlCl3 बना देगा और वही aluminium oxide अगर NaOz base के साथ भी react करता है sodium hydroxide के साथ तो यहाँ पर sodium aluminate का form करेगा ठीक है तो दोनों के साथ react करेगा अब Aluminium oxide के जगा अगर option हुए है यहाँ पर zinc oxide दे जाता तो भी यह option सही हो जाता ठीक है तो यहाँ पर Aluminium oxide दे zinc oxide ही सब M4 टेरिक oxide है तो यह दोनो acid के साथ भी rate करता है base के साथ भी rate करता है अगर हम रखते हैं तो वह आग लग जाता है उसमें आग लग जाती है तो अगर हम लोग air में रख देते हैं तो यह हवा से oxygen से contact करके यह phosphorus oxide बनाता है और यह हवा से contact होती है यह आग भी इसमें लग जाती है तो इसका सही answer हो जाएगा फासफोरस ठीक है नेट्रोजन नहीं होगा नेट्रोजन तो हवा में होता है कोई आग नहीं लगती हड्रोजन भी अगर आप air में रखेंगे तो वह कोई आग उसमें नहीं लगेगा बस अर्तिक उसको spark नहीं जिया जाए ठीक है लेकिन फासफोरस को बिना spark लगाए अगर आप directly हवा में रख देते हैं तो खुद से खुद उसमें आग लग जाए ए नेime को संव में तरा बढ़ते हैं जनेरली मेटल ऑक्षाइड आर बेसिक नओन और इसमें अगे इसमें क्या बोल रहा है उसे में जनरली मेटलिक ऑकसाइड जो कि मेटलिक ऑकसाइड होता है वह बेसिक होते है और नॉन मेटलिक ऑकसाइड होता है वह एसिदिक इन नेचर होते हैं यह स्टेटमेंट दे दिया अब आगे इसमें क्या बोल रहा है तो यहां पर क्या करा है तो यहां पर पहचानने का तरीका में बताया था कि अगर बेसिक ऑकसाइड रहेगा तो ब्लू हो जागा और एसिड ऑकसाइड रहेगा तो ब्लू कर देगा और एसिड रहेगा तो यहां पर रेड कर देगा तो यहां पर ब्लू रेटमस रेड हो जारा तो इसका मतलब पती बात है कि एसिड है ठीक है एसिडिक इन नेचर है जो सोलूशन में जो जहां डालेंगे वह एसिडिक इन इसिदिक इन नेचर कभ हो रहा है नॉन मेटलिक ऑक्साइड होना चाहिए यहां पर नॉन मेटलिक ऑक्साइड हमें से ढूनना है और वही इसका correct answer हो जागा तो यहां पर जाते हैं sulfur dioxide पहला option है, दूसरा है magnesium dioxide, तीसरा option iron oxide, चौथा option है copper oxide ठीक है, तो यहाँ पे non metallic oxide, copper metal oxide हो गया, iron metal oxide हो गया, magnesium metal oxide, लेकिन sulfur dioxide जो है, यह non metallic oxide है, और यही acidic in nature होगा, ठीक है, यही इसका correct answer होगा, अगले कोशन की तरफ बढ़ते है, aluminium is used for making cooking utensils, which of the following properties of aluminium are responsible for the set, ठीक है, तो कौन सा property उसको उस तरह का बनाने में, utensil बनाने में मदद करता है, ठीक है, making cooking utensils, good thermal conductivity पहला option है, good electric conductivity, तीसरा option है, ductility और चौथा option है, high melting पर, अब देखिए, cooking utensil बनाना है, खाने बनाने का यहाँ पर हमें बरतन बनाना है, तो okay, तो अब क्या चाहिए, अब खाना बनाने का बरतन रहेगा, तो उसकी thermal conductivity अच्छी होगी, पहला option की में मैं बात करो, पहला option, कि अगर thermal conductivity अच्छी होगी, तभी तो जूले से जो आर निकली, gas के, इस जो जो आर निकली अच्छी होगी, वह अच्छे से food तक पहुंचेगा, यूटेंसिल बढ़िया होना चाहिए, तो खुद ही अब फैलेगा नहीं, ठीक है, तो good thermal conductivity में होनी चाहिए, good electric conductivity, electric का तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता के कोई रोल है, ठीक है, यहाँ पर option खुद से common sense होचिए, तो electric conductivity रहे, उससे क्या मतलब है cooking को, ठीक है, बसरते कि वह induction चुला नहीं हो, तो यहाँ पर यह वाला option नहीं हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर thermal conductivity अच्छी होने चाहिए, ductility, ductility का मतलब होता है कि wild draw करना, तो यहाँ पर cooking of utensil हमें बनाना है, wild draw ठोड़ी करना है, तो ductility का भी कोई import है, हाँ, यहाँ पर malleability रहता, तब ही इसको हम consider किया जाए, लेकिन ductility यहाँ पर कोई मानने नहीं रखती है, अब चौथा option high melting point, जरूरी high melting point, बनना कि खाना बने गए नहीं, उससे पहले बर्तन नहीं melt कर जाए, ठीक है, अगर आब जिंक का अगर बना देते हैं, इतेंस नहीं हो, राम से खाना बन जा, तो यहाँ पर यह वाला, पहला option और fourth option, यहाँ पर सही है, कि good thermal conductivity होनी चाहिए, और high melting point होनी चाहिए, यह दोनों सही option है, तो one of fourth किसमे है, तो one of fourth D वाल option है, तो D option यहाँ पर correct हो जाएगा, इसका, बढ़ते हैं अंगले question की तरफ, which of the following property is generally not not sown by metal, metal के द्वारा नहीं sown होती है, ठीक है, तो पहला option है, electric conduction हाँ सो होता है, sonorous in nature, हाँ यह भी सो होता है, dullness, नहीं dullness सो नहीं होता है, sinee sown होता है, क्योंकि जितना metal से जायतर चंपीला होता है, मतलब कि चमकदार होता है, ductility हाँ, metal generally ductility सो करती है, तो यहाँ पर जो dullness ह यह वाला option है, यह property metal के द्वारा नहीं होती है, तो correct answer ही आपके dullness हो जाएगा, अगला को बढ़ते है, which of the following metal do not react with cold as well as hot water, जो वैसा metal, जो cold water से भी react ना करे, और hot water से भी react ना करे, ठीक है, यहाँ पर option है, na मतलब sodium, ca मतलब calcium, third option है mg मतलब magnesium, और fourth option, d option है, fe मतलब iron, ठीक है, यहाँ पर symbol के रूप में option दिया हुआ, तो इसमें पूछ रहा है कि वैसा metal, जो hot water से भी react ना करे, cold water से भी react ना करे, sodium, यह hot cold दोनों से rate कर जाता है, calcium, यह भी cold hot लगवाग दोनों से rate कर जाता है, magnesium cold से rate नहीं करता है, लेकिन iron, यह ना hot water से rate करता है, ना cold water से rate करता है, इस इसलिए इसका answer F.E. iron हो जाएगा, अगला question तरह बरते है, which of the following properties not generally exhibited by ionic compound, ionic compound के द्वारा यह property सो नहीं होती है, इसमें से जो property वो सो नहीं होगी, solubility in water, अब जैसे इस तरह का question आए ना, तो क्या करना है कि एक ionic compound का ध्यान कर लेना, जैसे कि हम यहाँ पे example के लिए, आप example में यहाँ पर दिया बना है, हम अपने मन से मान के चल लेते है, sodium chloride चली मान लेते है, common salt है, NaCl इसका हम example लेते चल रहे है, अब उससे match करते जाएंगे, यह property match हो रही है कि नहीं, solubility matter है, NaCl है, ionic compound है, और वो solubile हो जाता है water में, okay, यहाँ पर हमें ढूनना है, not नहीं होती यह property नहीं मिलीगी, electric conductivity in solid state, ठीक है, तो solid state रहेगा, नमक से अगर हम लोग current flow कराएंगे, solid state में, ठीक है, तो उसमे current flow नहीं होगा, तो कि उसमें free ion में नहीं होगा, ठीक है, यह अल option हो गया सही, solubility water, हमें तो गलत वाला ढूनना है यह गलत हो जागा, high melting and boiling point, हाँ, NaCl की high melting and boiling point होती है, यह भी रॉंग हो जागा, electric conductivity in mortens का, हाँ, अगर morten कर देते है, NaCl को, sodium and chlorine and freely move करेंगे, तो आराम से अपने electric conductivity होगे, यह जो point है, A number, C number, D number, यह तिनो, हमारे जो ionic compound, उसमें so कर रहे है, मतलब NaCl पर so कर रहा है, लेकिन electric conductivity in solid state, solid state में sodium and chlorine and NaCl होगे, वो तो free होग नहीं, इसलिए वहाँ पर electric conductivity नहीं होगे, तो इसका correct answer B हो जागा, ठीक है, not generally exhibited by amica, वह सब property जो नहीं so होता है, तिहाँ पर electric conductivity in solid state में so नहीं होगा, तो इसका answer B हो जागा, अगले question देखते है, which of the following metal exist in their native state in nature, अपने सुधर रूप में पाये जाते हैं, किसी component में रूप म नहीं पाये जाते हैं, यहाँ पर आपके option दिये में है, CU मतलब copper, second option है AU मतलब gold, third option है ZN मतलब zinc, और fourth option है AG मतलब silver, तो gold, silver, platinum, यह सब जो कुछ metal है, यह अपने native state में पाये जाते हैं, ठीक है, तो इसका सही answer यहाँ पर होगा, AU gold और AG silver, तो second and fourth कहाँ पर है, second and fourth C option है, तो C option यहाँ पर correct option है, अगला question देखते है, stainless steel is very useful material for our life, ठीक है, stainless steel का हर जगा बरतन से लेखे, building कस तक हर जगे use करते है, in stainless steel iron is mixed with, मतलब कि पूछ रहा है कि stainless steel में जो alloy जो होता है, उसमें कौन-कौन से component होते है, कौन-कौन से metal को मिला के, इस alloy को बनाया, stainless steel को बनाया जाता है, त आपके यहाँ पर option दिया हुए, NICR, nickel और chromium, दूसरा option है, C-U मतलब copper और C-R, chromium, copper और chromium, third option है, nickel और copper, फिक है, और जो fourth option है, C-U and E-U, copper और gold, तो stainless steel जो भी होता है, उसमें nickel और chromium मिलाया जाता है, तभी वो iron में अगर nickel, chromium मिलाया जाता है, एक fixed ratio में, तो वो stainless steel बनाता ह इसका correct option, यह होला हो जागा, nickel और chromium मिलाया जाता है, which of the following can undergo chemical reaction, कौन सा इसमें chemical reaction react करेगा, वो बताना, ठीक है, तो magnesium sulfate plus iron, gin sulfate plus iron, magnesium sulfate plus PV मतलब lead, और copper sulfate plus Fe मतलब की iron, तो इस तरह का जो question है, कौन सा डिस्प्लेस करेगा इसको, तो यह displacement तभी होगा, जब reactivity series में, जो compound है, में जो metal, उससे जादे reactive metal अगर बाहर में बैठा हुआ है, तो वो जो उससे कम reactive metal है, उसको बाहर करतेगा, मतलब की, जो compound में जो metal है, वो जो बाहर बैठा हो metal है, उससे कम reactive होना चाहिए, तो वो उसको displace करता है, मतलब की, जो बाहर है वो जादे reactive होगा, तो reactivity series का question है, तो Zinc और Iron कि अगर हम लोग बात करेंगे यहां पर Zinc ज्यादे Reactive Iron ऐरें बात करें कि यहां पर Counter-D couper अब प्लस यहां पर copper जो है वह निकल जाएगा बाहर डिस्प्लेस कर डिस्प्लेस्मेंट एक्शन का भी एक्जाम्पूर हो जाएगा यहाँ तो यह वह रियक्ट कर जागा इसका सही option में copper surface solution में अगर आ रहेंगे तो यह रियक्ट करके अरन surface एप एसओ फोर प्लस copper यहां पर बनेगा जनरली नॉन मेटल डून आर नॉट कंड़क्टर ओफ एलेक्रिसिटी ठीक है नॉन मेटल जो होता है नॉट कंड़क्टर नहीं होता है बैड कंड़क्टर होता है ओके विच अफ दा फॉल्लविंग इस गुड कंड़क्टर ओ कौन सा है इस में बिच्छंप से बुड कंड़क्टर ओफ इलेक्रिसिटी नहीं अथ्टिक जो डामेंड रिफाइट और और फॉरीं है सभी कार्बन के मतल्ट यह तीनों कार्बनी रहे डिए और दिनों कार्बनी का है और यहां पर है पर एक एक सेप्शन आ जाता है नॉन सही आंसर इसका graphite हो जागा इससे electricity conduct होती है अब यहाँ पर दिया हुआ है 19 नमर कोशन देखता है the electronic configuration of three elements x, y, z, r, x का 28, y का 287 and z का 282 which of the following is correct ठीक है तो यहाँ पर कुछ element दिया हुआ three element दिया हुआ टीसरा है z is a non-metal और दी option है y is non-metal and z is metal तो electronic configuration हमें देख के बताना है कि कौन सा metal है कौन सा non-metal है ठीक है तो यहाँ पर कोशन पढ़ते है ठीक है 287 ठीक है 287 दियावा मतलब आक्टेट इसका खाली है एक 8 होता तो आक्टेट पूरा हो जाता 8 जो outer cell है उसमें साथी electron है मतलब कि यह पक्की बात है यह non-metal ही है ठीक है एक electron इसको मिले तो आक्टेट पूरा हो जागा एक electron की deficiency यहां पर तो यह जो है non-metal है और Z की अगर बात करें तो 282 यहाँ पर दो electron है ठीक है तो आठ यहाँ पर आक्टेट फूल हो गया था यहाँ पर second object और third object में दो electron है मतलब कि second group का यह element है यहाँ पर दो electron यह अगर किसी non-metal and Z is a metal ठीक है Z metal and Y non-metal तो D option इसका correct answer हो जागा अब अगला question last question की बात करें which of the following method is suitable for preventing an iron frying from rusting तो iron frying pan जो होता है उसको rusting से बचाने के लिए हमें कौन सा method method यूज करेंगे तो आपके options यहाँ पर आप्लाइं ग्रीज ग्रीज का उप्यों करेंगे applying paint paint कर देंगे उसके उ coating of jig okay और all of the other इसमें से कौन सा option इसका सही होगा अगर आप देखें cooking intensity frying panel high heat होगा इसमें high heat होगा और यहाँ पर हमें ग्रीज देंगे तो यह खुद ही जल जागा ग्रीज तो ऑर्गेनिक प्रदार्थ होता है heat लगेगा वो जल जागा option के contact दो यह नहीं हो जाएग option applying paint paint भी एक लिक्विड होता है जिसको एक surface पर लगाया जाता है यह भी अगर heat के contact में आगा तो यह भी जल जागा तो यह भी नहीं होगा applying coating of zinc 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 की अगर हम लोग कोटिं कर देंगे तो यह metal है ठीक है और यह जल्दी से remove होगा भी नहीं तो यह जो है यह option सही हो जागा applying coating of zinc अगर को करते हैं तो यह हटेगा नहीं और यह stable भी रहेगा ठीक है और all of the growth होगा ही नहीं को कि यह दोनों wrong हो जागा तो option C जो है वो correct option यहां के हो जागा थैंक यू very much वीडियो आपको अच्छा लागा तो लाइक से और सब्सक्राइब ना भूलें मिलते हैं अगले वीडियो